Hi everyone, welcome to BHU Pathshala. मेरा नाम है Adarsh and this is going to be part 12 of GK and GS series. और इस वीडियो में हम लोग 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अगर आप हमारे प्रीमियम कोर्सेज़ को अवेल करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी क्वेरीज पूछने के लिए इंस्टाग्राम पर at the rate BHU Pathshala को फॉलो कर लें। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। And the very first question is, when was first Commonwealth Games held? प्रथम राष्ट्रमंडल खेल कब आयोजित किए गए थे? तो जो प्रथम राष्ट्रमंडल खेल थे that were held in 1930। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 1930 में आयोजित किए गए। 1930 में इसे आयोजित किया गया और सबसे पहले इसका आयोजन हैमिल्टन कनाडा में हुआ था और इसमें कुल 400 एथलीट्स ने भाग लिया था। ठीक है, 400 एथलीट्स पार्टिसिपेटेड इन दिस। चलिए आगे चलते हैं। Question number second is, which animal is inscribed on the insignia of Reserve Bank of India? भारतीय रिजर्व बैंक के प्रतीक चिन्ह पर कौन सा जानवर अंकित है? तो जो भारतीय रिजर्व बैंक का प्रतीक चिन्ह है उस पर टाइगर बना हुआ है, यानी option B will be our right answer. आगे चलते हैं। Question number third is, where is Salar Jung museum located? Salar Jung संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो जो ये सालार जंग संग्रहालय है this is located in Hyderabad. Option D will be our right answer. Moving on to the next question, question number 4, which is the world's highest lake? विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है? तो जो विश्व की सबसे ऊंची झील है that is lake Titicaca. और बात करें वहीं विश्व की सबसे बड़ी झील की, तो विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर और सबसे गहरी बैकाल, लेक बैकाल। चलिए आगे चलते हैं। Question number 5 is, whose mausoleum is the Kisan Ghat? Kisan Ghat किसका समाधि स्थल है? तो जो ये किसान घाट है ये समाधि स्थल है ऑप्शन नंबर बी, यानी चौधरी चरण सिंह का। और दूसरे समाधि स्थलों की हम बात कर लेते हैं तो जो राजीव गांधी की समाधि स्थल है उसका नाम है वीरभूमि। ठीक है, that is known as Veer Bhumi. और लाल बहादुर शास्त्री जी के समाधि स्थल का नाम है विजय घाट। ओके, और मोरारजी देसाई के समाधि स्थल का नाम है अभय घाट। सो इन सारे पॉइंट्स को आप चाहें तो नोट कर सकते हैं, अभय घाट। ओके, ठीक है। Question number 6 is, Select the incorrect pair, गलत युग्म का चयन करें। यहाँ पे बुक एंड ऑथर्स के नाम दिए गए हैं, इधर किताबें हैं और इधर ऑथर्स किसके द्वारा लिखी गई हैं। तो पहला है बीजक और रिटन बाय कबीरदास, तो ये सही है। दूसरा है मालविका अग्निमित्रम, कालिदास के द्वारा लिखी गई है, ये भी सही है। रामचरितमानस तुलसीदास जी के द्वारा लिखी गई है, ये भी सही है। Option number D is Vinay Patrika Kabirdas, ये गलत है। सो आप our right answer will be option D. जो ये विनय पत्रिका है, this has been written by Tulsidas, not Kabirdas. और तुलसीदास की अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं हैं जैसे गीतावली, साहित्य राणा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, साहित्य रत्ना, राणा नहीं, ठीक है। आगे चलते हैं। Question number seven is which of the following statements is wrong. निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? Option A is Indian constitution has 22 parts, ये सही है। Option B is where are there are 12 schedules in Indian constitution, भारतीय संविधान में 12 अनुसूचियां हैं, ये भी सही है। Option C is original Indian constitution had 395 articles and 8 schedules and 22 parts. इसका हिंदी नहीं हो पाया है तो मैं आपको बता देता हूँ कि भारतीय मूल संविधान में जब लागू किया गया तो उसमें ये ऑप्शन कहता है कि 395 आर्टिकल्स थे, 395 आर्टिकल्स, 8 शेड्यूल्स, 8 अनुसूचियाँ और 22 भाग थे, तो ये भी सही है। Option D is article 1110 of Indian constitution, article 1110 of Indian constitution tells about finance commission, तो this is wrong. सो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और आर्टिकल 1110 जो है this tells you about money bill, मतलब कोई बिल मनी बिल है कि नहीं इसका निर्णय कौन लेगा, तो ये लोकसभा स्पीकर लेंगे, ये बताता है हमें आर्टिकल 110। और फाइनेंस कमीशन की जो बात कही गई है this has been done in article 280। चलिए आगे चलते हैं। Question number 8 is when did Mahatma Gandhi start non cooperation movement. Mahatma Gandhi ने असहयोग आंदोलन कब शुरू किया? तो महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब शुरू किया? तो this was started in 1920, 1920 में इसकी शुरुआत की गई। और दूसरे ऑप्शंस की अगर हम बात कर लें तो 1869 में महात्मा गांधी का जन्म हुआ एंड 1922 यानी 1922 में ये जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था this was called off, इसको बंद कर दिया गया चौरी चौरा कांड के बाद। एंड 1948 में गांधी जी की मृत्यु हुई और 30 जनवरी जिस दिन इनका डेथ हुआ, जिस दिन इनकी मृत्यु हुई, that day is now celebrated at Shaheed Diwas. चलिए आगे चलते हैं। 30 जनवरी उन्नीस सौ 30 जनवरी 1948 को, ठीक है। Question number 9 is which is the world's largest island? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो Greenland is the world's biggest island या फिर लार्जेस्ट आइलैंड, ठीक है। Option B will be our right answer. Let's move on to next question. Question number 10 is where is the headquarters of UNESCO located? जो यूनेस्को है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? आप लोग इसका फुल फॉर्म हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि यूनेस्को का पूरा फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। तो जो हेडक्वार्टर्स हैं यूनेस्को को, यूनेस्को के, these are located in Paris, France. और दूसरा ऑप्शन के बारे में अगर हम बात कर लें तो अगर न्यूयॉर्क की बात करें तो न्यूयॉर्क में है यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन की हेडक्वार्टर्स वहाँ पे हैं और यूएनओ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। और जेनेवा, जेनेवा में है डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। और वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है इसको आप लोग बताइए, ठीक है। आगे चलते हैं। Question number 11 is where is Sanchi stupa located? Sanchi का स्तूप कहाँ स्थित है? तो जो ये सांची का स्तूप है this is located in Madhya Pradesh. Okay, Madhya Pradesh हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। When was the State Bank of India established? तो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना हुई थी 1955 यानी 1955 में। सो 1955 में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं क्या है। Which one of the following is called permanent memory of computer? तो निम्नलिखित में से किसको कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति कहा जाता है? तो जो रोम होता है उसको परमानेंट मेमोरी कहा जाता है। So option A will be our right answer, ठीक है। This is, इसका फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। और रैम ये भी पूछा जाता है इसका फुल फॉर्म, तो इसका होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 क्या है देखते हैं। Euro Cup is related to which game? Euro Cup किस खेल से संबंधित है? तो यूरो कप मैं आपको बता दूं this is related to football. Option B हमारा सही आंसर हो जाएगा। और दूसरे ऑप्शंस के बारे में अगर हम बात करें तो बैडमिंटन से रिलेटेड है सुदीरमन कप, मैंने आपको एक बार क्वेश्चन कराया भी था। और लॉन टेनिस विम्बलडन, विम्बलडन जो होता है this is related to lawn tennis. और क्रिकेट से बात करें तो एशिया कप वगैरह, रणजी ट्रॉफी होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं।
Question number 15 is when was first constitutional amendment done in India? मतलब when was first amendment done in Indian constitution? भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? तो जब भारतीय संविधान में पहला संशोधन किया गया, this was done in 1951 and this was related to, जो पहला संविधान संशोधन था ये किससे, एक minute let me correct it, जो पहला संविधान संशोधन था ये 1951 में किया गया। सो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। और these were related to land reforms, ठीक है, लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड थे, ठीक है। आगे चलते हैं। Question number 16 is who is the author of book Unhappy India? Unhappy India पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो ये अनहैप्पी इंडिया बुक है इसके लेखक थे लाला लाजपत राय, ठीक है। So option B will be our right answer. और दूसरे ऑप्शन के बारे में अगर हम बात कर लें तो भगत सिंह के द्वारा एक किताब लिखी गई थी जिसका नाम था why I am atheist. Option C Vikram Seth, इनके द्वारा काफ़ी किताबें लिखी गई हैं और मैं कुछ का नाम बताता हूँ। एक गोल्डन गेट काफ़ी फेमस है और एक द सुटेबल बॉय, ठीक है। ये दोनों किताबें विक्रम सेठ की हैं। These are very important, कई बार पूछी जा चुकी हैं। एक बार फिर से बोल देता हूँ, the golden gate और suitable boy. Option D Jawaharlal Nehru, I hope आप सबको पता भी होगा। The glimpse of world history, the discovery of India, ये कुछ किताबें इनके द्वारा लिखी गई हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। Question number 17 is on which date national sports day is celebrated? जो, जो राष्ट्रीय खेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो this is celebrated on twenty ninth of August और इस दिन मेजर ध्यानचंद जी का जन्मदिन होता है। और मेजर ध्यानचंद का जन्म 1905 में हुआ था, 29 अगस्त को। आगे चलते हैं, दूसरे ऑप्शंस के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। और 16 सितंबर ओजोन डे, ओजोन डे, 11 जुलाई वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, विश्व जनसंख्या दिवस, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। सेलेक्ट द इनकरेक्ट पेयर, गलत जोड़ी का चयन करें। यहाँ पे कुछ नारा दिए, मतलब नारे हैं, स्लोगन्स, एंड किसने उसको दिया था वो लिखा हुआ है। Back to Vedas said by Dayanand Saraswati, ये सही है। दिल्ली चलो Subhash Chandra Bose, this is also correct. Do or die Mahatma Gandhi ने कहा था, ये भी सही है। जय जवान जय किसान ये लाल बहादुर शास्त्री ने कहा था। तो ये सारे के सारे ऑप्शंस सही हैं, ठीक है। इसमें से कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जो करेक्ट नहीं है, ये गलत हो गया पूरा क्वेश्चन, ठीक है। इसको स्किप कर देंगे या फिर आप नॉलेज के लिए इसको नोट भी कर सकते हैं, ऑल आर करेक्ट, ठीक है। सभी, सभी पेयर्स, सभी पेयर्स सही हैं। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ऑल, एक मिनट मैं लिख देता हूँ ऑल आर करेक्ट, ठीक है, ऑल करेक्ट, सारे के सारे सही हैं, मैं टिक कर देता हूँ, सारे ही सारे ही सही हैं, पेन नहीं चल रहा है सही से। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं हम लोग। Part 4 of constitution of India deals with which of the following. Bharat के संविधान का भाग 4 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो भाग 4 है this is related to fundamental, नहीं नहीं, this is related to directive principles of state policy, option number D हमारा सही हो जाएगा। और आर्टिकल 36 से लेकर के 51 तक डीपीएसपी है, यानी कि directive principles of state policy, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। Anti defection law is provided in which schedule of Indian constitution. भारतीय संविधान की किस अनुसूची में एंटी डिफेक्शन कानून दिया गया है? तो जो एंटी डिफेक्शन लॉ है this has been mentioned in 10th schedule of Indian constitution, यानी कि 10वीं अनुसूची में है। और this was added by fifty second act, मतलब फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट था ये, बावनवां संविधान संशोधन जो कि 1985 में किया गया, बावनवां फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था ये। This was done in 1985, दल बदल कानून, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन आप लोगों के लिए क्या है। The question for you is how many types of writs are there in India. जो भारत में रिट्स होते हैं, जो न्यायालय द्वारा जा-, जारी किए जाते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल BHU पाठशाला और यूनिवर्सिटी गुरुकुल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, stay safe, thank you.